नमस्कार दोस्तो आज फिर हम आज सब के लिए एक नई फिर से कमाल की वीडियो लेकर आच चुके हैं सो दोस्तो फाइनली साउमी 11T Pro 5G स्मार्टफून इंडिया में लाँच हो गया है आज की इस वीडियो में हम आपको इस स्माटफून के बारे में सब कुची डेटेल में बताने वले हैं इस smartphone का specification क्या है और इस smartphone का official price क्या है तो दोस्तों वीडियो में last तक बने रहे ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को please एक like जरू कर देना और इस channel पर पहली बार आए हो तो channel को please subscribe करके bell icon प्रेस कर देना ताकि ऐसे इनने वीडियो को notification साथ से पहले आपको मिले तो चलिए वीडियो को continue करते हैं चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस smartphone के display से सो दोस्तों इसमें आपको 6.6-7 इंच का Full HD Plus AMOLED डिस्पले मिल जाता है जो की 120 हर्ज फाइस्ट refresh rate के साथ आता है 180 हर्ज का TSR मिल जाता है 399 के PPI के साथ आता है 1000 nits का peak brightness मिल जाता है 800 nits का typecal brightness मिल जाता है और HDR 10 Plus को भी support करता है और आगे core rating गोरी लगलास बिक्टस का screen protection मिल जाता है sunlight 3.0 का support मिल जाता है reading 3.0 मिल जाता है DCI-P3 color image के साथ आता है 10 bit color देखने को मिल जाता है छोटे से पंच होल के साथ आता है नीचे थोड़ा सा चिन दिखाई देगा बेजल लेट display है देखने में बहुत ज़्यादा कमाल के दिखाई देता है देखो यार एज जो smartphone है अपने पराजी रेंज में बहुत ज़्यादा बेश्ट डिस्पले एस्पेसिफिकेशन दे देता है overall display wise बहुत ज़्यादा कमाल का है तो दोस्तों बात करें एसी smartphone की camera की तिसमें आपको camera भी बहुत ज़्यादा बेहतरियन देखने को मिल जाता है वैग में आपको तिर्पल camera setup मिल जाता है पहला है 108MP का wide angle camera और दूसरा है 8MP का ultra wide camera और तीसरा है 5MP का tele photo camera इसमें आपको omni vision का sensor देखने को मिल जाता है बात करें selfie camera की तो फरंट में आपको 16MP का selfie camera मिल जाता है छोटे से 5 hole के साथ आता है इसमें भी आपको omni vision का sensor देखने को मिल जाता है तो दोस्तों इस smartphone का wide camera भी ठीक है इसमें आप अच्छे quality में video भी बना सकते हो और फरंट camera भी ठीक है इसमें आप अच्छे quality में selfie भी किलिक कर सकते हो चलिए दोस्तों जान लेते हैं इस phone की main specification की तो दोस्तों इसमें आपको side mountain fingerprint sensor मिल जाता है EF3.1 का storage support मिल जाता है LPDDR5PX type RAM मिल जाता है बात करें इस smartphone की battery की 30 में आपको 5000 image की battery मिल जाती है जो की 120 watt super fast charger को support करता है Android 11 के साथ आता है MIUI 12.5 पे run करेगा तो दोस्तों बात करें इस smartphone की performance की इसमें आपको Qualcomm का बहतरीम processor देखने को मिल जाता है इसमें आपको Qualcomm Snapdragon 888 का processor देखने को मिल जाता है जो 5 nanometer technology पी बेसेटी एक आक्टा कोर processor है एडेनो 666-0 का GPU मिल जाता है तो दोस्तों performance वाज कोई दिक्कन नहीं होगी इसमें आप high graphic पर game औगारा easily बड़े आसाने से खेल सकते हो day to day smartphone हावा से बाते करेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा बेहतरीम processor है तो दोस्तों बात करें इसी smartphone की connectivity की इसमें आपको Wi-Fi 6 Bluetooth 5.2 GPS USB Type-C port इन सभी का connectivity मिल जाता है और साथ ही आपको NFC का support भी देखने को मिल जाता है इसी के साथ में आपको Advanced BC Liquid Cooling का support भी मिल जाता है और इसमें आपको Dolby AdWords के Dual Studio Speaker देखने को मिल जाता है इससे smartphone की आवाज quality बहुत ज़्यादा बेहतरीन रहने वाली है और यहाँ पर आपको 13 5G बैंड भी देखने को मिल जाता है इसी के साथ में आपको 3 साल तक का मेगर Android अपडेट भी देखने को मिल जाता है और यहाँ पर 4 साल तक का security patch भी देखने को मिलेगा दोस्तों बात करें इस smartphone की design और विल्ड क्वाल्टी की तो design wise देखोगे इस smartphone देखने में बहुत ज़्यादा बेहतरीन दिखाई देता है इसका जो camera housing है देखने में बहुत ज़्यादा बेहतरीन दिखाई देता है और इस smartphone का जो color है बहुत ज़्यादा कमाल का दिखाए देता है, यूनिक look देता है, देखने में बहुत ज़्यादा कमाल का दिखाए देता है, आगे से देखोगे तो छोटी से punch hole के साथ आता है, नीचे थोड़ा सचिन दिखाए देगा बिजलेट डिस्पले है, ये स्मार्टफून आगे से भी देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है बिल्ड वाइज देखोगे तो गलास बैक के साथ आता है एलमुनियम फ्रेम मिल जाता है और आगे को रेनिंग गोरी लगलास बिक्टर्स का स्क्रीम प्रोटेक्शन मिल जाता है तो दोस्तो एई स्मार्टफून डिजाइन और बिल्ड वाइज काफी ज़्यादा अच्छा है एई स्मार्टफून इंडिया में लाँच हो गया है बात करें इस स्मार्टफून की प्राइज की तो इसका जो बेस बेरियंट है 8GB का RAM और 108GB का इंटर्नल जिसका प्राइज है 42,000 रुपए और दूसरे स्मार्टफून है 8GB का RAM और 256GB का इंटर्नल जिसका प्राज है 43,000 रुपए और तीसरे स्मार्टफोन है 12 GB का रैम और 256 GB का इंटरनल जिसका प्राज है 44,000 रुपए तो दोस्तो इस स्मार्टफोन का प्राजिंग कैसे लग रहा है कमेंट बॉक्स में जरू बताना बस आज की वीडियो में इतने ही अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को प्लीज एक लाइक जरू कर देना और इस चैनल पर पहली बार आये हो तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि ऐसे नए नए वीडियो को नोटिफिकेशन साब से पहले आपको मिले तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नए टापिक साथ अब तक लिए जैहिंद हो अन्दे मातरम